नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। हूँ आपकी वही अंजलि। कौन कहता है कि दिल सिर्फ सीने में होता है, तुझको लिखूं तो मेरी उंगलियां भी धड़कती है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। छू ले आसमान जमीन की तलाश ना कर, जी ले जिंदगी खुशी की तलाश ना कर, तकदीर बदल जाएगी खुद ही मेरे दोस्त, मुस्कुराना सीख ले वजह की तलाश ना कर। कहती है दुनिया बस अब हार मान जा, उम्मीद पुकारती है बस एक बार और सही। आप भी मरते दम तक अपनी आखिरी सांस तक जीतने की उम्मीद जिंदा रखें। उम्मीद को हमेशा बना के रखना चाहिए, क्योंकि उम्मीद के भरोसे ही हम सब कुछ वापस ला सकते हैं। हमारा मन वो सफेद कपड़ा है जिसे जिस रंग में डुबो दोगे ये उसी रंग में रंग जाएगा। जो तुम सोचते हो वो तुम बन जाते हो। अगर तुम खुद को कमजोर सोचते हो तो तुम कमजोर हो जाओगे, और अगर तुम खुद को ताकतवर समझते हो तो तुम ताकतवर हो जाओगे।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग जो बन रहा है वो ऑरेंज रहेगा और जो लकी जो नंबर है वो आज के लिए नंबर नौ बन रहा है, यानी कि नाइन। सितारे आपके बारे में कहते हैं कि परिवार में किसी शुभ कार्य की शुरुआत आज हो सकती है। आज कार्य की शुरुआत करते समय आपको पैसों की चिंता थोड़ी सता सकती है, लेकिन आपकी अपेक्षा अनुसार पैसा उपलब्ध भी हो जाएगा। आज आपको अपने इष्ट देव की पूजा करनी चाहिए। कोई भी काम शुरू करने से पहले उसमें बरकत ही होगी, कोई कमी बेशी से नहीं आएगी। मिले हुए पैसों को आज आपको संभाल कर रखना है और अगर आप खर्च कर रहे हैं तो प्लीज़ आपको अपने बजट की ओर ज़्यादा ध्यान देना होगा, तभी खर्चा कीजिएगा, वरना आप पर लोन लेने की ज़रूरत पड़ सकती है आपको, तो ऐसी दिक्कत ना आए, इसलिए आपको उचित चीज़ें खरीदनी चाहिए जितनी की ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही में जिनका नकली गहनों का कारोबार है, यानी कि जो आर्टिफिशियल ज्वेलरी को सेल परचेज करते हैं, उनके लिए आज काफ़ी फ़ायदे भरा दिन रह सकता है, काफ़ी आपकी सेल हो सकती है। आज आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी से हटकर कुछ नया करने की कोशिश करेंगे, स्पेशली आप पर्सनली कुछ अपने लिए करेंगे। इससे आपकी मानसिक और शरीर थकान भी दूर होते नजर आएगी और हाँ, एक नई ऊर्जा का प्रभाव भी अपने अंदर आप महसूस कर पाएंगे। फाइनेंस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैसला लेने के लिए आज का दिन बहुत ही बढ़िया कहा जा सकता है। लेकिन हाँ, कोई भी कार्य करने से पहले उसके सभी पहलुओं पर भी आपको ज़्यादा सोच विचार कर लेना चाहिए। इस समय धन से रिलेटेड कुछ नुकसान होने की स्थितियां भी बन रही हैं, तो आपको गौर फरमाना होगा कि किस चीज़ से आपको नुकसान हो रहा है। दोस्तों के साथ फिजूल घूमने फिरने में समय आपको स्पेंड नहीं करना चाहिए। सबसे पहले आपको जो प्राथमिकता है वो अपने काम को देनी चाहिए, घर परिवार को देनी चाहिए, तभी आप कुछ एक्स्ट्रा कीजिएगा जो आप करना चाहते हैं, वरना आपका जो दिन है वो थोड़ा गड़बड़ा सकता है।
काम से रिलेटेड आपको यात्रा का मौका मिल सकता है। अपने काम को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए योजना सफल रहेगी। नए कॉन्टैक्ट से आपको काफ़ी हद तक मदद मिल सकती है। हाथ में लिया हुआ कार्य आज ही कंप्लीट करने की कोशिश करने, वरना आपके लिए बहुत ही नुकसानदायक भी हो सकता है। आज आपको आपके क्षेत्र में नाम और पैसा दोनों मिलना शुरू हो सकता है, फिर भी समाधान प्राप्त ना होना आपकी चिंता का कारण भी बन सकता है। इसी के साथ ही आज घर के नवीनीकरण यानी कि रेनोवेशन या सुधार जैसी योजनाओं पर कार्य करते समय आज आपको वास्तुशास्त्र इत्यादि की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए जो वास्तुशास्त्र के बारे में जानते हो। इससे जो है आपके घर में नेगेटिविटी नहीं आएगी, पॉजिटिव बढ़ती चली जाएगी। साथ ही में हर एक काम को करने से पहले बजट का भी ध्यान रखना होगा। प्रॉपर्टी या धन से रिलेटेड लेन देन के चक्कर में किसी नज़दीकी रिश्तेदार और भाई के साथ आज रिलेशन खराब होने की आशंका नजर आ रही है। किसी कीमती वस्तु के ना मिलने से भी मन आपका बहुत ही परेशान रहेगा। लेकिन किसी के ऊपर शक वगैरह करके संबंधों को प्लीज़ आप खराब मत कीजिएगा, वरना आने वाले समय में आपके लिए दिक्कत हो सकती है। अब बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं बिजनेस और करियर की तरफ। तो बिजनेस और करियर में आज सितारे कहते हैं कि आज कार्य क्षेत्र में ज़्यादा व्यस्तता बनी रहेगी, बिजी रहेंगे। ऑर्डर्स को समय पर पूरा करने से मार्केट में आपकी साख बनी रहेगी। काफ़ी अच्छी इमेज और मान सम्मान बढ़ेगा। लोग आपके बारे में, आपकी कंपनी के बारे में चर्चा करेंगे, आपके स्टोर की तारीफ करेंगे। इस समय प्रतिद्वंदियों की गतिविधियों को नज़रअंदाज ना करें। नौकरी पेशा लोगों को अधिकारियों का नकारात्मक रवैया भी परेशान कर सकता है, लेकिन आपको जो है इस पर रिप्लाई बिल्कुल भी नहीं देना है। चुपचाप बस आप अपना काम करते जाइए और अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए। यकीन मानिए आपको बहुत ही उम्दा फायदा होगा। थोड़ी और मेहनत लेकर आपको यश हासिल हो सकता है, इसलिए मेहनत करने से आपको जी नहीं चुराना या फिर डरे भी ना, आलस से बस दूरी बनाकर रखिए जितना हो सके, तभी आप जो है सक्सेस हासिल कर सकते हैं। रिस्क प्रवृत्ति के कार्यों से आज आपको दूरी बनाकर रखनी होगी। रिस्क मत लीजिएगा किसी भी प्रकार का। अगर आप किसी चीज़ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आज आप ना करें, स्पेशली शेयर मार्केट्स में तो अभी मत कीजिएगा। प्रेजेंट टाइम में जो समय जैसा चल रहा है उसी पर अपना ध्यान फोकस करें, उसी के अकॉर्डिंग काम करते रहिए। कुछ भी आज स्पेशल मत कीजिएगा, नया मत कीजिएगा। अगर आप करना चाहते हैं तो उसके बारे में आपको पूरी नॉलेज पहले होनी चाहिए। अनजान लोगों के साथ किसी भी तरह का बिजनेस करते समय पूरी तरह से चौकन्ना रहिएगा, क्योंकि इस तरह की लापरवाही आज आपको ही नुकसानदायक बना सकती है। आमदनी बढ़ाने के लिए करियर से रिलेटेड थोड़ी रिस्क लेने की ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन अभी मत लीजिएगा। थोड़े दिन आप रुक जाइए, फिर आप रिस्क ले सकते हैं। साथ ही में जिनका इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का काम है उनके लिए काफ़ी अच्छा मुनाफा देखने को मिल सकता है, और जो लोग जिनका रेस्टोरेंट्स वगैरह है, होटल है, उनको भी थोड़ा अच्छा मुनाफा आज देखने को मिल सकता है। पहले से आप बेटर फील कर पाएंगे इस मामले में।
आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ की ओर। तो लव लाइफ कहती है आपके बारे में कि आज पति पत्नी का आपस में जो प्रेम भाव है वो लगातार बना रहेगा। विपरीत लिंग के मित्रों से दूरी बनाकर रखना आज ठीक रहेगा आपके लिए। जहाँ पर ऑफिस में काम करते हैं तो विपरीत लिंगों से दूरी बनाकर रखिए, वरना आप किसी झगड़े में फंस सकते हैं। आपके पार्टनर को दूरदृष्टि से सोचकर प्लानिंग्स बनाना बखूबी आता है, इसलिए प्लानिंग्स बनाते समय उनकी सलाह ज़रूर लीजिएगा। उनकी जो सलाह है वो आपके लिए काफ़ी हद तक जो है फ़ायदेमंद साबित भी हो सकती है। आज थोड़ी और मेहनत लेकर आपको जो है यश प्राप्त हो सकता है, मान सम्मान बढ़ेगा। इसलिए मेहनत करने से बिल्कुल भी आपको जी नहीं चुराना चाहिए। रिलेशनशिप में अगर है तो आपको काम की ओर ज़्यादा ध्यान देना होगा, क्योंकि आज आप ज़्यादातर समय जो है अपने पार्टनर के साथ बिता पाएंगे, लेकिन इससे जो है आपका जो काम पीछे रह सकता है। इसलिए लव लाइफ को ठीक बनाने के लिए आपको दोनों में बैलेंस बनाकर रखना होगा। लव लाइफ को अपनी जगह पर रखिए, करियर को अपनी जगह पर रखिए। साथ ही में आज सितारे ये भी कहते हैं आपके बारे में कि आज जो है घर में वातावरण बहुत ही खुशनुमा भी रहेगा। सहयोग आपका काफ़ी बढ़ता चला जाएगा घर के कामों में और घर परिवार की देखभाल देखभाल में आप काफ़ी अपना योगदान देते नजर आएंगे। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य आपके बारे में कहता है कि आज गलत खान पान की वजह से पाचन क्रिया आपकी डिस्टर्ब हो सकती है। बाहर के खाने पीने से परहेज करना होगा, खासकर बच्चों का ध्यान रखिएगा। गले की खराश कई लोगों को सता सकती है। ज़्यादा मेहनत करने की वजह से सर्वाइकल और कंधों में भी दर्द आपका उठ सकता है। कुछ एक्सरसाइज कीजिए, आराम कीजिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जोड़ों का दर्द भी कई लोगों को हो सकता है, स्पेशली बुजुर्गों को, तो उनका ख्याल रखना आपका फ़र्ज़ रहेगा आज के लिए। तो चलिए अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष आज उपाय में आज है आपके लिए कि आज आपको जो है बच्चों में जो है कुछ उपहार बांटने चाहिए, जिससे बच्चों की खुशी आपको मिलेगी। साथ में अगर आप घर में सफाई वगैरह करते हैं, यानी कि जैसे आपका स्टोर रूम है और आपने काफ़ी देर से वहाँ सफाई वगैरह नहीं की थी, तो आपको उस रूम को ज़रूर साफ़ करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।